अगर आपको वाइफर चेंज करना है तो मैं दिखा रहा हूँ किस तरह से चेंज करोगे आप यहाँ पे देखो यहाँ पे एक बटम रहता है आप उसको दबाना है ओके फिंगर से आप नीचे की और दबाओगे न और वाइफर को नीचे करोगे तो आपका एजिली लॉक वाइफर को इस तरह से सीधा करके उसके जो लॉक है उसको पीछे करना है ओके यह देख रहे हूँ किस तरह से मैं कर रहा हूँ इस तरह से आपको निकाल लेना है इजिली निकल जायागा और न्यू को भी जिस तरह से आपने निकाला उसी तरह से आपको लगाना है और उसक से लॉक हो चुका है और आप जो है अपने से इस वाइफर को रिफलेश कर सकते हो